गीद का लाइन बता रही है जुगों जुगों का परमार है ये जवन करी तुह पाई स्वेम मालिक परमपिता परमेश्वर ने दिया करता है करनी यैसी है वो यैसी भरनी पड़ेगी गीद संकेत कर रही है करनी जैसन करवाम करनी जैसन करवा वैसन फल संसार में मिली करनी जैसन करवा वैसन फल संसार में मिली सिचबा काट के विरवाब फल का बहूर संसार में मिली करनी रावर खराब कैले सीता को हर लाया कुल का अपने नस करवा न करनी का फल पाया सीता लाज बचवनी न वैसन जग में नार न मिली सीता लाज बचवनी वैसन जग में नार न मिली सीता लाज बचवनी वैसन जग में नार न मिली मर्यादा की जनक मादनी गई माता सीता जी दूसरी लाइन में कहना है क्या अत्याचारी कंसपहन को जेल के अंदर दाला महत भैभित होकर अपने देव की पुत्रहत दाला अठवा पूत्र कनहया वैसन खेवन हार ना मिली अठवा पूत्र कनहया वैसन खेवन हार ना मिली की सरी लाइन में कहना है कि नाम समुझ रम्मन जी कहते करनी करो महा करने करो महान भैया करने करो महान सीव चरन कभी राम हरत क्यों बनते हो अन नाम तस से खर गायक जैसन की गायक चंद्र से खर सा भाईया कोई दिलदार नाम करने करने मुझ खरस जैसन नाम करने टौन कि राम्हाइन करने करगी करने खरस दो आवे